जुड़ चुके हैं The Earth News के साथ और मैं हूं आपके साथ रोमी केरनी। जिस तरीके से आज से नई गाइडलाइंस लागू कर दी गई हैं और इन गाइडलाइंस के मुताबिक जो है अगर बात करें तो दो ग्रुप्स में दुकानों को भी बांटा गया है और दुकानें खोलने की बात यानी कि आज से दुकानें खुल चुकी हैं। परंतु इसके साथ साथ एक बड़ा सवाल ये है कि Transporters को भी 50% चलने की बात कह दी गई है। ये पहले भी इनके सामने रखा गया था और उसके बाद से हमने देखा कि जम्मू की सड़कों पर जो है Transporters नज़र नहीं आए थे, यानी कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट नज़र नहीं आया था। हमारे साथ एक बार फिर ये लोग बातचीत में जुड़ चुके हैं। सर, जिस तरीके से अगर बात करें 50% की बात पहले भी की गई थी, अब भी की गई है, परंतु आप लोग जो हैं अपनी मांगों पर अड़े हुए हैं। क्या लगता है कि सरकार जो है अपना जो रुख है वो थोड़ा सा नरम करेगी या नहीं?
आ, पहले तो धन्यवाद। देखिए, आज तकरीबन डेढ़ महीना हो गया है। तो जैसा आपने देखा था पहले जब हम लास्ट में हमने एक प्रोटेस्ट किया था, तो हमारे लिए ये अनलॉक आज जो हुआ है, हमारे लिए तो लॉकडाउन डेढ़ महीना पहले लगा था। तो मैं आपको ये क्लियर कर देना चाहूँगा, खासकर ट्रांसपोर्टरों की तरफ से, हमारी जो मांग थी उस टाइम, आज भी वही मांग है, क्योंकि पचास परसेंट सीटिंग कैपेसिटी के हिसाब से, क्योंकि गाड़ी चल ही नहीं सकती, क्योंकि उसमें तेल पूरा नहीं होगा, ड्राइवर कंडक्टर कहाँ जाएगा, टोल प्लाजे कहाँ से देने हैं। तो तब हमने गाड़ियाँ बंद की थी और तब भी सरकार की जो मंशा थी लॉकडाउन की थी, और आज भी अगर इन्होंने अनलॉक किया है तो एक आई वॉश है। मैं आपके माध्यम से आम जनता को भी ये बताना चाहूँगा, ये एक आई वॉश है, क्योंकि आप देखिए, अगर सरकार ने ट्रांसपोर्टरों को अगर सुना होता और ट्रांसपोर्ट चलती तो तभी लोग घरों से बाहर निकलते। जिस छोटा छोटा जो जो बेचारा मजदूर है, दिहाड़ीदार है, उसके पास का, कार तो नहीं है, वो तो मेटाडोर में बस में ही आएगा। तो ये जो एक इन्होंने कल जो अनलॉक किया है, तो अनलॉक हमारी तरफ से ये लॉकडाउन ही है और आगे भी रहेगा। और जैसा कि आपने देखा लास्ट में हमारी मांग थी कि सरकार अगर चाहती है तो हमारे साथ बैठे, बैठ के बात करे, जो बीच का रास्ता निकलेगा तभी जाके ट्रांसपोर्ट चलेगी।
पर जिस तरीके से अगर बात करें, अगर फुल कैपेसिटी के साथ गाड़ियां चलाई जाती हैं तो आपको नहीं लगता वो खतरा जो है कोरोना का और ज़्यादा बढ़ सकता है? क्या लोग जो हैं, जो कोविड का अप्रोप्रिएट बिहेवियर है वो पब्लिक ट्रांसपोर्ट में अच्छे से निभा पाएंगे या उससे खतरा जो है कम हो जाएगा? नहीं लगता है कि अगर पूरी गाड़ियों में सवारियाँ भरी जाती हैं तो कहीं ना कहीं खतरा ज़्यादा हो जाएगा?
बड़े अफसोस के साथ मुझे ये बोलना पड़ रहा है। आप देखिए, अभी मैं घर से आया तो एक अखनूर में इनकी एसआरटीसी की गाड़ी गई, खचाखच भरी थी। आप ये तो रहने दो कि सीटिंग कैपेसिटी फुल थी, जो उसकी गली है और सीढ़ियाँ तक वो पूरी फुल कैपेसिटी से गाड़ी चल रही है। यहाँ से आप देखिए, ये हम जहाँ बैठे हैं हॉस्पिटल के नज़दीक, जितनी इनकी बसें वो चल रही हैं, आपके आप मीडिया से कोई छुपा नहीं है, तो फुल कैपेसिटी के हिसाब से चल रही हैं।
जी। जी बिल्कुल।
अगर ऐसे ही इन्होंने चलाना था तो हमें क्यों बंद कर दिया गया? हमारी मांग थी कि अगर सरकार अगर 50% जैसा पहले इन्होंने किया था 2020 में सिक्सटी सेवन परसेंट सीटिंग कैपेसिटी की थी और 30% किराया बढ़ाया था, तो हमारी मांग थी 50%, लेकिन अगर सरकार थोड़ी सीटें बढ़ाती, थोड़ा किराया कम करती और गाड़ी चलती और लोगों को भी उस, उसमें परेशानी नहीं होती। आज भी हमारी वही मांग है। मैं आपके माध्यम से मैं आम ट्रांसपोर्टरों को भी ये बताना चाहूँगा, क्योंकि हमें जैसे कॉल आ रहे हैं, हमारा कोई आ, ये गाड़ी चलाने का तब तक आ, प्रोग्राम नहीं है जब तक सरकार हमारा वो जो हमारी मांगे हैं वो नहीं मानेगी। और एक बात मैं बताऊंगा कि कल हमारी सुबह ग्यारह बजे वजीर साहब के घर पे एक मीटिंग, बड़ी वार्ता होगी, प्रेस वार्ता। उसमें हमारी जो जो मेन जो मांगे होंगी और जो हमारा अगला रुख होगा वो आपको बताया जाएगा।
जी, जिस तरीके से आप ये कह रहे हैं कि हम कल जो है अपना कड़ा रुख जो है अपनाने वाले हैं, तो क्या ये साफ तौर पर जो है एडमिनिस्ट्रेशन को चेतावनी है कि एडमिनिस्ट्रेशन अब संभल जाए, वरना आपकी तरफ से जो है कहीं ना कहीं एक और जो बड़ा रुख है वो अपनाया जा सकता है?
देखिए, ट्रांसपोर्टर नहीं चाहता था कि रोड पे आए, कोई प्रोटेस्ट करे बड़े, लेकिन सरकार हमें मजबूर कर रही है। सरकार ने ट्रांसपोर्टरों को समझाई कुछ नहीं है। लेकिन अगर ऐसा सरकार को लगता है तो फिर तो हमें इनको सरकार को बताना पड़ेगा कि ट्रांसपोर्टर भी कुछ हैं। देखिए, एक मैं आपको एक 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 चीज़ और बताना चाहूँगा, जो कि हम अभी पिछले दो साल से, दो ढाई साल हो चुके हैं, 2018 और अभी 21 चल रहा है, तो हम हमने हमारी जो कुछ सरकार की तरफ से लेन देन था हमने वो खोला नहीं। तो आज हो सकता है मेरी कुछ इनको बातें कल से कड़वी लग रही हैं, क्योंकि ये जब ये हमारे प्रधानमंत्री यहाँ विजयपुर में आए थे तो वो जो एम्स बन रहा है उसकी इनाग्रेशन की थी इन्होंने, तो एक हज़ार गाड़ी all J and K transport welfare association ने दी थी और इसी ऑफिस से मैंने एक हज़ार गाड़ी, और एक हज़ार गाड़ी कहने को कम होती है, जब देनी हो सरकार को तो बहुत होती है।
एक हज़ार प्लस गाड़ी हमने दी और ये जो 25 एमएलए इनके जीते हैं उस उन उस उन गाड़ियों की पेमेंट इन्होंने एक करोड़ प्लस है, आज तक हमें नहीं मिली। लेकिन इस कोरोना महामारी में हम लोग पिस रहे हैं, मर रहे हैं। भाई उधारी दे दीजिए जो हमारा देना है। 25 एमएलए अगर आपके माध्यम से ये बात सुन रहे हैं तो आप आपको जो गाड़ियां मिली थी उस टाइम, चाहे वो बनी बसोली थी, चाहे वो रजौरी पुंछ थी, चाहे वो किश्तवाड़ डोडा थी, वो सारी गाड़ियां हमने इन 25 एमएलए को दी। मुझे लगता है ये पैसे खा गए सारे। हमारी जो पेमेंट बनती है भाई हमें दीजिए दीजिए, ताकि हम ये जो हमारे ड्राइवर और कंडक्टर जो गरीब लोग हैं हम उन्हीं में बांट देंगे। लेकिन बड़ी बदकिस्मती की बात है कि तीन साल हो रहे हैं, मुझे लगता है ये पैसे लेने के लिए मुझे जंतर मंतर जाना पड़ेगा, वहाँ जाके हल्ला मचाना पड़ेगा। तो आज मैं, क्योंकि ये कल आज से हम ये डिमांड रखेंगे, अगर हमें वो पेमेंट भी नहीं मिली तो हम सड़कों पे उतरेंगे और इनकी जो छुपे हुए जो जो, जो जितनी भी पेमेंट हैं हम रैलियां निकालेंगे और रैलियां निकाल के अगर सुन रहे हैं तो हमारे खाते में वो पैसे डाल दें, क्योंकि हमने भीख नहीं मांग रही, वो हमारा पैसा है। हमने डीजल लाखों की तादाद में डीजल खर्च करके, वो आपको पता है जब गाड़ी डोडा किश्तवाड़ पुंछ जाएगी तो तकरीबन एक गाड़ी चार हज़ार रुपये का डीजल, क्योंकि जब मैंने सवारी ले, ले, लेने जाना है, फिर वापस आई जम्मू, फिर दोबारा गई छोड़ने, फिर हमने वापस, आप देखिए चार चक्कर लगे उस टाइम हमारे और तीन दिन वो गाड़ियाँ बंदी रही। तो उसी हिसाब से एक हज़ार गाड़ी का हमने पैसा लेना, भाई दे दीजिए हमारे पैसे।
जी।
मैं आपके माध्यम से सरकार तक, और देखिए इसके लिए मैंने प्रधानमंत्री को लेटर लिखा, नितिन गडकरी को लेटर लिखा, यहाँ के दो जो हमारे सत्यपाल मलिक पहले रहे उस उनको भी मैंने अब देखिए कोई अगर नॉर्मल सी कोई आरटीआई डालता है तो एक मिनट में फटाफट उसका रिएक्शन शुरू हो जाता है, लेकिन हमने इनको डिमांड की, हमने लेटर डाले हैं कि हमारी पेमेंट बकाया, लेकिन उसका जवाब कोई नहीं आज तक आया। तो मैं अपील करूंगा गवर्नर साहब से कि हमारी जो पेमेंट बकाया है वही दे दीजिए, कम से कम थोड़े दिन तो निकल जाएं हमारे।
जी। अ, मेरा आखिरी सवाल ये रहेगा कि जिस तरीके से अ, हर किसी को जो है एक मदद का हाथ आगे बढ़ाया जा रहा है, किसी न किसी तरीके से मदद जो है वो पहुंचाई जा रही है, नॉन असेंशियल जो दुकानें थी वो भी आज खोल दी गई, Transporters के लिए भी कहा गया, क्या लगता है कि अब एडमिनिस्ट्रेशन जो है अपनी तरफ से कोई आपकी तरफ भी कदम बढ़ाएगी?
देखिए अगर जैसा मैंने पहले भी कहा, देखते हैं शाम तक प्रेस वार्ता हमने कल करनी है, देखते हैं शाम तक मुझे लग रहा है कि हमें बुलाया जाएगा।
हम जिद्दी लोग नहीं हैं। अगर सरकार बैठ के हमारे साथ कोई बीच का रास्ता निकाले, क्योंकि ट्रांसपोर्ट का सिस्टम जो बंद पड़ा हुआ है, तो ये तभी जाके हल होगा मसला जब दोनों पक्ष सुनेंगे, सरकार को भी सुनेंगे और खासकर हम जनता को उनकी तरफ देखते हुए इस कोरोना महामारी में अगर कोई हम डिसीजन लेंगे तो उनकी, उनको देखते हुए लेंगे। तो हमारा प्रयास रहेगा, आज अगर हमें कुछ बुलाया जाता है, देखते बीच का रास्ता जो निकलता है। तो मैं अंत में खासकर अपने ट्रांसपोर्टरों को आपके माध्यम से बताना चाहूँगा कि अभी हमारी ट्रांसपोर्ट नहीं खुली है, जब तक हमारा कोई डिसीजन नहीं हो जाता। हमारा पैंतालीस दिनों से बंद है और आगे भी बंद रहेगा जब तक ये सरकार कोई बीच का रास्ता नहीं निकालती।
बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। और साफ तौर पर इनका यही कहना है कि Transporters जो हैं वो अभी नहीं चलेंगे, यानी कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट अभी नहीं चलेगा जब तक कि सरकार द्वारा कोई फैसला नहीं लिया जाता। अब देखना ये होगा कि इनके सड़कों से उतरने से पहले क्या सरकार कोई फैसला लेती है या नहीं। तब तक के लिए आप जुड़े रहें The Earth News के साथ।